हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. हम आ गए अपनी बुक sanchayan का लास्ट chapter topi shukla लेकर। topi shukla जो हमारे क्या कहते हैं, जो इस पूरी जो हमारी कहानी है इसके मेन नायक हैं, इन पर लिखी गई है कि कैसे कैसे इनका एक फ्रेंड होता है, कैसे जाति के चक्कर में आकर चीज़ों के आके इनके परिवार में चीज़ों में कैसे इनके साथ बदलाव होते हैं, ये सारी चीज़ें इस छोटे से एक संस्मरण में बताई गई है। याद रखिए कि ये कहानी का सिर्फ एक पार्ट लिया गया, पूरी कहानी नहीं है। तो ये हम आपको शुरू करते हैं और ठीक से समझाते हैं और उसी के बेसिस पे आपके क्वेश्चन आंसर्स भी हम सॉल्व कराएंगे। तो पहला शुरू कहाँ से होता है? topi shukla कहानी राही मासूम रजा द्वारा लिखे उपन्यास का एक अंश है। हमने आपको क्या बताया, ये सिर्फ एक टुकड़ा है, पूरा एक उपन्यास है, उसमें से थोड़ा सा पार्ट लाके आपके सामने रखा गया है। और ये किसके द्वारा लिखी गई है? हमारे राही मा-, मासूम रजा के साथ उन्होंने लिखी है। तो कहानी टोपी के इर्द गिर्द घूमती है। हमारे मेन जो नायक हैं वो कौन है? टोपी हैं। वह इस कहानी के मुख्य पात्र हैं। टोपी के पिता डॉक्टर हैं, उनका परिवार भरा पूरा है। यह परिवार अत्यधिक संस्कारवादी है, घर में किसी भी वस्तु की कमी नहीं है। टोपी का एक दोस्त है हफ, हफ, हरफकन, ठीक है, याद रखिए हरफफन, ठीक है, हरफफन। दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे थे। दोनों के घर अलग-अलग थे, दोनों के मजहब अलग-अलग थे, फिर भी दोनों में गहरी दोस्ती थी। दोनों में प्रेम का रिश्ता था। कहानी के प्रारंभ में लेखक हरफन के विषय में भी बताते हैं, क्योंकि पूरी कहानी में इरफन का जिक्र बार-बार आता है। क्या है, लेखक हिंदू मुस्लिम की बात भी करते हैं। मतलब अब दोनों अलग-अलग मजहब के हैं, इरफन और टोपी। तो क्या होता है कि दोनों के अलग-अलग होने के कारण उनके मजहब अलग हैं। तो मजहब अलग होने के कारण उन लोगों की दोस्ती में भी जो उतार चढ़ाव आते हैं वो भी बताए जाएंगे। तो सबसे पहले उन्होंने इरफन के बारे में बताना शुरू किया। इस कहानी में दो पात्र हैं, बलभद्र नारायण शुक्ला यानी टोपी और सैयद जरगामन मुर्तजा यानी इरफन। इरफन के दादा और परदादा प्रसिद्ध मौलवी थे। यानी कि जो इरफन है उसका बैकग्राउंड क्या है, उसके दादाजी और उनके परदादा दोनों ही मौलवी थे। मरने से पहले उन्होंने वसीयत की थी कि उनकी लाश करबला में ले जाई गई। मतलब जब मरने मर जाएं तो उनको कहाँ दफनाया जाए, जाके करबला में दफनाया जाए। इरफन के पिता ने ऐसी कोई वसीयत नहीं की, उन्हें एक हिंदुस्तानी कब्रिस्तान में दफनाया गया। मतलब दादा परदादा ने वसीयत की थी कि हमको करबला में दफनाया जाए, मगर पिताजी ने ऐसी कोई वसीयत नहीं की, तो इसलिए उन्हें हिंदुस्तान के ही कब्रिस्तान में दफना दिया गया था। इरफन की दादी नमाज रोजे की पाबंद थी। कहते हैं ना दिन में पांच मरतबा नमाज पढ़ी जाती है, तो वो नमाज पूरा तरह पढ़ती थी, रोजे रखती थी, एज होने के बावजूद भी वो रोजे रखती थी।
पर जब उनके इकलौते बेटे को चेचक निकली तो वह चारपाई के पास एक टांग पर खड़ी रही और बोली, माता मोरे बच्चे को माफ कर दो। वे पूरब की रहने वाली थी, इसलिए मरते दम तक पूर्वी बोलती रही। कहने का मतलब है कि वो एक मुसलमान थी, मगर जब चेचक निकली तो उन्होंने उन्हें माता ही माना, एक हिंदू देवी के स्वरूप का प्रसाद माना। तो वो एक टांग पे खड़े होकर यही बोलती रही, माता मेरे बच्चे को माफ कर दो। मतलब हमारे आसपास के माहौल में जैसे हम लोग यहाँ निकलते तो कहते हैं माता निकली, तो वो क्या होता है, वो एक मुसलमान थी, उनके यहाँ इस चीज़ का कस्टम नहीं था, लेकिन तब भी उन्होंने माना कि ये माता जी आई हैं। वो हुआ। फिर उसके बाद में वो पूरब की रहने वाली थी, इसलिए बोली में उनके पूर्वी झलकती थी। जैसे हमने एक सेंटेंस पढ़ा ना, माता मोरे बच्चे को माफ कर दो, तो यहाँ पर क्या चीज थी, वो लहजा उनकी उसमें पूर्वी में झलक रहा था। फिर इरफन की छठी पर उन्होंने भी जी भर के जश्न मनाया था। इरफन की दादी जमींदार की बेटी थी, यानी कि जब इरफन हुआ यानी उनका पोता हुआ तो खूब घूम घा के उन्होंने जश्न मनाया, खूब उन्होंने अच्छे से पार्टी शार्टी करी, खूब अच्छे से उन्होंने, जैसे जश्न क्या होता है, बड़े बुजुर्ग का क्या होता था, अच्छे से खाना करना है, खूब नाच गाना करना है, तो ये सारी चीज़ें उन्होंने करी, लोगों में बहुत सारे चीज़ें बंटवाई, सब चीज़ें उन्होंने अच्छे से करी। अब क्या है, वो जमींदार की बेटी थी, दादी जो थी वो कहाँ की, जमींदार की बेटी थी, लेकिन उन्हें दूध घी बहुत पसंद था, परंतु लखनऊ आकर वह उन सब चीजों के लिए तरस गई थी। कारण क्या था, भाई जमींदार थे, बहुत जमीन थी, गाय भैंस पड़े थे, तो खूब दूध वगैरह करते थे। लेकिन जब वो लखनऊ आई, अर्थात उनका जब निकाह हो गया और वो लखनऊ आ गई और उनकी शादी तो मौलवी से हुई थी, तो वो सारी चीजें जो जमी, ज, होती ना जमींदार लोगों के, वो शान और शौकत और रुतबा नहीं था यहाँ पर, तो वो सब चीजों के लिए वो तरसने लगी थी यहाँ पे। यहाँ आते हैं उन्हें मौलविन बन जाना पड़ता था, भाई मौलवी की वाइफ को मौलविन बोलेंगे, एक सीरियस पर्दा ज़दा सारी कस्टम्स को मानने वाली एक लेडी, क्योंकि उनके पति हर वक्त मौल हर वक्त मौलवी ही बने रहते थे, यानी कि हर वक्त वो मौलवी रहते थे। जैसे मौलवी होते ना कि सख्त एकदम से सारी चीज़ों की पाबंदियाँ, हिदायतें, सारे नियम कायदे मानना, तो वो सब चीज़ करते थे, तो उनको भी ये सारी चीज़ें माननी पड़ती थी दादी को। इरफन की दादी को मरते वक्त अपना घर, आम का पेड़ और उनके उन अनेक चीज़ें याद आईं। उन्हें बनारस के फातमैन में दफन किया गया। तो जब वो मरने लगी तो उन्हें अपना घर, यानी कि जहाँ से वो रही, आम के पेड़ और बहुत सारी चीज़ें उनको याद आ रही थी। जब वो मर गई तो उन्हें बनारस के कहाँ फातमैन में दफनाया गया, जगह का नाम है। इरफन तब चौथी कक्षा में पढ़ता था और टोपी उसका दोस्त बन चुका था। कहने का मतलब जब दादी खत्म हुई थी तो वो कहाँ फोर्थ क्लास में पढ़ रहा था और तब तक टोपी उसका दोस्त बन चुका था। वह अपनी दादी से बहुत प्रेम करता था। दादी उसे तरह तरह की कहानियां सुनाती थी। टोपी को दादी की भाषा बहुत अच्छी लगती थी, परंतु उसके पिता उसे यह भाषा बोलने नहीं देते थे। वह जब भी इरफन के घर जाता तब दादी के पास बैठने की कोशिश करता। कहने का मतलब इरफन की दादी जो थी वो क्या करती थी, पूर्वी बोलती थी, तो उसको ये लैंग्वेज बड़ी पसंद आती थी, किसको, टोपी को। तो वो उनके साथ बैठता, बातें करता, सब कुछ होता, और वो उनकी भाषा, अब होता है ना हम जिनके साथ बैठते हैं उनकी भाषा हमको, हम जल्दी ग्रैब करने लगते हैं, तो दादी की भाषा वो अपने अंदर लेने लगा था। लेकिन उसके पिताजी को बिल्कुल पसंद नहीं था कि टोपी इस तरीके की भाषा बोले, क्योंकि वो तो एक डॉक्टर थे। तो इस तरीके से यहाँ से थोड़े मतभेद शुरू हुए, क्योंकि जब वो इरफान के घर जाता तो वहां की चीजें सीखता, और जब सीखता तो वो आकर बोलता, और जब वो बोलता तो घर में उस चीज के लिए मनाही की जाती, उसको डांट पड़ती। फिर डॉक्टर भृगु नारायण नीले तेल वाले के घर में बीसवीं सदी प्रवेश कर चुकी थी, यानी खाना मेज कुर्सी पे होने लगा था। टोपी को, अब तो ये क्या था, जो हमारे डॉक्टर हैं यानी कि टोपी के पिताजी भृगु नारायण, तो ये इनके घर में बीसवीं सदी प्रवेश कर चुकी थी। खाना आप क्या जमीन पे बैठ के नहीं, मेज कुर्सी यानी कि डाइनिंग टेबल पे होता था। क्या हुआ, टोपी एक एक दिन का वाक्य यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। टोपी को बैगन का भुर्ता बहुत अच्छा लगा। वह बोला, अम्मी और बैगन का भुर्ता। शब्द क्या बोला उसने, अम्मी। अम्मी क्या होता है, कहाँ बोला जाता है, इरफन के घर में बोला जाता था। उसने अपनी मम्मी को या माँ को वहां पर अम्मी बोला। ये अम्मी शब्द सुनकर सभी टोपी को देखने लगे। टोपी की दादी सुभद्रा देवी ने कहा, अम्मी शब्द इस घर में कैसे आया? टोपी ने उत्तर दिया, ई हम इरफन से सीखा है। तो अब क्या हुआ, एक तो उसने मुसलमानी शब्द जो अम्मी होता है वो अपने घर में अपनी दादी और पूरे परिवार लोगों के सामने बोला तो सभी चौंक गए। वो तो बोला बोला, उसके बाद में उसने उत्तर दिया, ई हमने इरफन के घर से सीखा है। तो मतलब भाषा भी उसकी पूर्वी थी, पूर्वी भाषा में, और दूसरा उसने अम्मी बोल दिया। अब क्या हुआ, राम दुलारी बोली, तय कौनो मियाँ के लड़का से दोस्ती कर ली है बाय कारे। तो कौन बोला, उसकी माँ, कि ये किसी मियाँ के लड़के से दोस्ती इसने कर ली है। इस पर सुभद्रा देवी गरज, गरज उठी, बहू तुमने कि, तुमसे कितनी बार कहा है कि मेरे सामने गंवारों की यह जबान ना बोला करो। यानी कि जो टोपी की माँ थी वो भी थोड़ा सा गांव की लैंग्वेज बोली। तो इस पर टोपी की दादी बहुत गुस्सा करी कि मैंने कितनी बार बोला है कि ये गंवारों की लैंग्वेज हमारे सामने, मतलब एक सभ्य लैंग्वेज यानी गांव वाली नहीं शहरों वाली भाषा बोला करो। लड़ाई का मोर्चा बदल गया। अब क्या, अभी तक टोपी पे था, अब लड़ाई का मोर्चा टोपी की माँ पे हो गया।
जब भृगु नारायण को पता चला कि टोपी ने कलेक्टर साहब के लड़के से दोस्ती कर ली है तो वे अपना गुस्सा पी गए। इसके बाद टोपी को बहुत मार पड़ी। बात क्या हुआ कि मौलवी साहब जो है वो कलेक्टर भी थे, तो जब उनको पता चला मौल तो जो मौलवी थे यानी कि दादा उनके, और उसके बाद जो इरफन के पिताजी थे वो कलेक्टर थे। तो जब भृगु नारायण यानी कि टोपी के पिताजी को पता चला कि इसने इरफन यानी कि कलेक्टर साहब के बेटे से जो है वो दोस्ती करी है, तो वो अपना गुस्सा पी गए कि इतने बड़े लड़के घर के लड़के से करी है। लेकिन तब भी उसको ये अम्मी शब्द बोलने के लिए और पूर्वी भाषा बोलने के लिए उसकी पिटाई हुई। फिर भी टोपी ने इरफन के घर ना जाने की हाँ नहीं भरी। मतलब उसे मारा जा रहा था और बोला जा रहा था कि तुम इरफन के घर नहीं जाओगे, लेकिन वो नहीं माना। वो उसने हाँ नहीं भरी कि मैं नहीं जाऊंगा, वो बिल्कुल भी उसने इस चीज के लिए नहीं कहा। फिर मुन्नी बाबू और भैरव उसकी कुटाई का तमाशा देखते रहे। मुन्नी बाबू ने टोपी की शिकायत करते हुए कहा कि ये उस दिन कबाब खा रहा था। मतलब उन्होंने और आग में घी डालने का काम किया। अब उसने इतना तो बोला बोला, साथ में उसको बोल दिया कि उसने नॉनवेज खाना भी शुरू किया। भाई शुक्ला परिवार, पंडित का परिवार, उसने ऊपर से बोल दिया कि उसने कबाब खा रहा था। यह बात सरासर गलत थी, जबकि मुन्नी बाबू स्वयं कबाब खा रहे थे। तब टोपी के पास अपनी सफाई देने का कोई रास्ता नहीं था, यानी कि मुन्नी बाबू एक्चुअल में वहां पर खा रहे थे, वो वो खुद कबाब खा रहे थे और उन्होंने उसका दोष किस पे, टोपी पे रख दिया। लेकिन टोपी के पास कोई कुछ भी अपनी सफाई देने के लिए नहीं था और वो चुप होकर अपनी मार खाता रहा। फिर अगले दिन टोपी स्कूल गया, तब उसने इरफन को सारी घटना बताई। दोनों जुगर जुग्राफिया का घंटा छोड़कर सरक लिए। जुग्राफिया मतलब ज्योग्राफी, इंग्लिश में बोलते हैं ना ज्योग्राफी हम सब्जेक्ट रहता है, तो उसी का है जुग्राफिया। जुग्राफिया का घंटा यानी कि पीरियड, स्कूल से जो जब ज्योग्राफी का पीरियड पढ़ा तो वो उसको छोड़ के स्कूल से निकल गए, यानी बंक कर लिया। उन्होंने पंचम की दुकान से केले खरीदे। टोपी केवल फल खाता था। टोपी ने कहना शुरू किया कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम अपनी दादी बदल लें। तो टोपी फल खाता था, उसने फल खरीदे और वो बैठ गया। अब उसने बोला इरफन से कि क्या नहीं हम अपनी दादी बदल लेते हैं, क्योंकि टोपी को इरफन की दादी बहुत अच्छी लगती थी, वो वो जो लैंग्वेज बोलती थी, जैसे उसको प्यार करती थी, वो बहुत अच्छी लगती थी। और यहाँ टोपी की दादी सुभद्रा देवी जो उसको डांटती रहती थी, तो उसको ये आइडिया आया कि क्यों ना हम अपनी दादियां बदल लें। पर यह बात इरफन को अच्छी नहीं लगी। इरफन ने कहा मेरी दादी कहती है कि बूढ़े लोग मर जाते हैं। तो उसने ये चीज जब उसने बदलने की बात कही तो उसने बोला कि जब लोग बूढ़े हो जाते हैं तो मर जाते हैं। तो उसको ये चीज़ इसलिए नहीं क्योंकि हम अब हम लोग की दादियाँ भी बूढ़ी हो गई हैं, क्या हम लोग को छोड़ के चली जाएंगी। एक दिमाग में ये बात भी उन दोनों के खटक रही थी, क्योंकि वो दोनों अभी बहुत छोटे थे, तो ये सब चीज़ें उनके उनके दिमाग में चल रही थी।
फिर इतने में नौकर ने आकर सूचना दी कि इरफन की दादी मर गई हैं। अब ये दोनों बैठे वहां पर खा ही रहे थे, इतने में सूचना आई कि इरफन की दादी जो है वो गुजर गई हैं। शाम को जब टोपी रफन के घर गया तो वहां सन्नाटा पसरा था, वहां लोगों की भीड़ जमा थी। टोपी के लिए सारा घर मानो खाली हो चुका था। टोपी ने इरफन से कहा, मेरी दादी की जगह हम हमारी दादी मर गई होती तब ठीक भया होता। अब क्या हुआ, जब ये सारी बात हुई तो शाम को टोपी इरफन के घर पहुंचा सब, लेकिन पूरा घर में सन्नाटा पता, वहां बहुत सारे लोग थे लेकिन टोपी के लिए वो घर खाली हो चुका था। क्यों? क्योंकि वो तो इरफन की दादी से मिलने के लिए जाता था। अब उसके मन में ये आया कि अच्छा होता कि हमारी दादी मर गई होती, यानी कि टोपी बोलता कि हमारी दादी मर गई होती तो अच्छा होता, तुम्हारी दादी जिंदा रहती। तो उसको क्यों? क्योंकि उसको तो इरफन की दादी बहुत अच्छी लगती थी, इसलिए उसके मन में जो बात आई उसने वो बोल दी। फिर टोपी ने 10 अक्टूबर सन 45 को कसम खाई, यानी कि 17 अक्टूबर सन 1945 को कसम खाई कि अब वह किसी ऐसे लड़के से दोस्ती नहीं करेगा जिसके पिता ऐसी नौकरी करते हों जिसमें बदली होती रहती हो। हुआ क्या था कि इरफन के पिताजी का ट्रांसफर हो गया और वो वहां से चले गए। जब वो चले गए तो उसका तो इकलौता दोस्त था टोपी का इरफन, और उसको इस चीज की बहुत तकलीफ हुई। इस तकलीफ के कारण क्या हुआ, उसने कहा कि वो किसी ऐसे लड़के से दोस्ती नहीं करेगा जिसका तबादला होता रहा, क्योंकि वो दोस्त बनाएगा, उनसे नजदीकी बढ़ाएगा और वो उनसे दूर चले जाएंगे और उसे फिर से उन्हीं दुखों का सामना करना पड़ेगा जो वो अभी इरफन के दूर होने पर कर रहा है। इसलिए उसने ये कसम खाई थी। फिर फिर इसी दिन इरफन के पिता की बदली मुरादाबाद हो गई थी, हमने बताया ना उनका तबा, तबादला हो गया था। अब टोपी अकेला रह गया। नए कलेक्टर ठाकुर हरिनाम सिंह के तीनों लड़कों में से कोई उसका दोस्त ना बन सका। अब जो नए कलेक्टर आए थे, कौन से? ठाकुर हरिनाम सिंह, उनके तीन लड़के थे और तीनों में से कोई भी उसका दोस्त नहीं बन पा रहा था। डब्बू बहुत छोटा था, बीलू बहुत बड़ा था, गुड्डू केवल अंग्रेजी बोलता था। मतलब तीन उनके बच्चे थे। तो क्या था, डब्बू बहुत छोटा था, सबसे छोटा था, बीलू उससे बहुत बड़ा था और जो उसका हम उम्र था गुड्डू, वो सिर्फ अंग्रेजी बोलता था। तो इसलिए उनकी जो है वो दोस्ती नहीं हो पा रही थी। उनमें से किसी ने टोपी को अपने पास फटकने ना दिया। अब होता है ना कि रौब होता है, तो किसी से भी उसकी दोस्ती वो लोग उसको अपने पास में ला ही नहीं रहे थे। माली और चपरासी टोपी को जानते थे, इसलिए वह बंगले में घुस गया, क्योंकि वो इरफान से मिलने आता रहता था। भाई लोगों का ट्रांसफर हुआ था, बाकी तो जो लोग वहां काम करते थे वो वही थे, तो चपरासी और माली जानते थे, इसलिए वो बंगले के अंदर आ सकता था।
उस समय तीनों लड़के क्रिकेट खेल रहे थे। जिस एक दिन की बात बताई जा रही कि जब वो घुस पाया तो उस दिन तीनों लड़के क्रिकेट खेल रहे थे। उस उनके साथ टोपी का झगड़ा हो गया, किसी बात पे झगड़ा हो गया। डब्बू ने अल्सेशियन कुत्ते को टोपी के पीछे लगा दिया। उनके यहाँ एक कुत्ता था अल्सेशियन ब्रीड का, उसको पीछे छोड़ दिया डब्बू ने, जो सबसे छोटा लड़का था उसने पीछे छोड़ दिया। टोपी के पेट में सात सुइयां लगी तो उसे होश आया। अब कुत्ता काटेगा तो उसमें पेट में सात सुइयां लगती थी, उसको जब सात सुइयां लगी तब उसको होश आया था। फिर उसने कभी कलेक्टर के बंगले का रुख नहीं किया। घर में टोपी का दुख समझने वाला कोई नहीं था, बस घर की नौकरानी सीता उसका दुख समझती थी। जाड़ों के दिनों में मुन्नी बाई और भैरव के लिए नया कोट आया। तो क्या हुआ, अब घर में वो बिल्कुल अकेला था, बस एक इरफान के साथ और उसकी दादी के साथ उसका अटैचमेंट था, वो भी उनसे दूर जा चुके थे। तो घर में सिर्फ एक नौकरानी थी सीता, जो उसका दुख समझती थी, थोड़ा बहुत वो उसके साथ हंस खेल रहता था। अब नेक्स्ट वाक्य एक बताया गया, कौन? जाड़े के दिन थे, मुन्नी बाबू और भैरव के लिए नया कोट आया। टोपी को मुन्नी बाबू का कोट अच्छा लगा। टोपी को जो भी दिया उनका कोट अच्छा लगा। कोट नया था पर था तो उतरन का ही। क्या हुआ कि जब सबके लिए कोट आया तो टोपी के लिए मुन्नी बाबू का कोट दे दिया गया। मुन्नी टोपी को नया कोट ना मिलके जो मुन्नी बाबू का कोट था वो दे दिया गया। अब वो कोट भी नया था लेकिन वो उतरन का था, किसी और का, शॉप से नहीं आया था। वो जो है पहले मुन्नी बाबू पहन चुके थे इसलिए वो कोट दिया। टोपी ने वह कोट उसी वक्त नौकरानी के बेटे को दे दिया। उसको कोट दिया गया, उसने उठा के नौकरानी के बेटे को दे दिया। वह खुश हो गया। टोपी को बिना कोट के जाड़ा सहन करने के लिए मजबूर होना पड़ा, यानी कि अब उसको पास कोट नहीं था और ठंड के दिन थे तो उसे बगैर कोट के वो जाड़ा निकालना पड़ रहा था और उसे ठंड भी लग रही थी, मगर वो मजबूर था क्योंकि उसने तो कोट नौकरानी को दे दिया था। फिर टोपी दादी से झगड़ पड़ा। होना क्या पड़ा कि जब ये इस तरीके से उसको कोट नहीं मिला तो वो अपनी दादी से झगड़ रगड़ा। दादी ने आसमान से पे उठा लिया। फिर माँ ने टोपी की खूब पिटाई की। जब उसने नौकरानी को दे दिया तो उसने दादी से झगड़ा किया कि तुम सबके लिए नया कोट लेके आई, मेरे लिए क्यों नहीं लेकर आई। तो जब झगड़ा हुआ तो दादी ने जो है खूब आसमान खूब चीख चिल्लाट करी और नतीजा क्या हुआ कि जो है टोपी की पिटाई हो गई। किसने की? उसकी माँ ने। टोपी दसवीं कक्षा में पहुंच गया। अब टाइम बीता, अब वो 10th क्लास में आ गया। वह दो साल फेल हो गया था। उसे पढ़ने का उचित समय नहीं मिलता था। पिछले दर्जे के छात्रों के साथ बैठना उसे अच्छा नहीं लगता था। क्या हुआ था, जब तक वो 10th में पहुंचा तब तक वो दो बार फेल हो चुका था। क्यों? क्योंकि उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता। जाहिर सी बात है, जब हम हंसेंगे बोलेंगे खेलेंगे नहीं तो पढ़ाई में मन नहीं लगता। यही चीज टोपी के साथ हो रही थी। अब क्या हुआ, जो पिछले क्लास के लोग थे वो उसके साथ, जिनको वो पीछे छोड़ आया था, वो फिर से उसके साथ आके बैठने लगे। मतलब उसके फ्रेंड्स निकल जाते थे और पिछली क्लास के लोग उसके साथ आके बैठते थे, उसे अच्छा नहीं लगता था।
अब वह अपने घर के साथ साथ स्कूल में भी अकेला हो गया। कारण क्या हुआ, घर में तो अकेला था ही, स्कूल में उसके जो एकदम फ्रेंड थे वो भी आगे क्लास में चले गए और इसके पास जो नए दोस्त आए वो उनके साथ ये बैठता नहीं था, तो स्कूल में भी अब वो अकेला हो गया था। मास्टर ने भी उस पर ध्यान देना बंद कर दिया। टोपी को भी शर्म आने लगी थी। जब उसके सहपाठी अब्दुल वहीद ने उस पर व्यंग बाण कसा तो टोपी को बहुत बुरा लगा। उसके पास होने की कसम खाई, यानी उसने पास होने की कसम, बस उसमें व्यंग कड़ा किया, अरे ये तो फेल होता रहता है, होता है ना बच्चे मजाक कर देते हैं, तो उसने फिर पास होने की कसम खाई। इसी बीच चुनाव आ गए। डॉक्टर भृगु नारायण चुनाव में खड़े हो गए, पर उनकी जमानत जब्त हो गई। यानी कि चुनाव आए तो भृगु नारायण यानी कि topi shukla के जो पिताजी थे वो चुनाव में खड़े हुए, मगर किसी कारण से उनकी जमानत जब्त कर ली गई, यानी कि वो चुनाव नहीं लड़ पाए। ऐसे वातावरण में टोपी का पास हो जाना काफी अच्छा था। मतलब घर में वातावरण अच्छा नहीं था कि पिताजी चुनाव नहीं लड़ पाए, ऐसे में टोपी पास हो गया। तो इस पर भी दादी बोल उठी, तीसरी बार तीसरे दर्जे में पास हुए हो, भगवान की नजर नजर से बचाए। कहने का मतलब है कि उसने तीसरी बार में दसवीं कक्षा पास करी, मगर अच्छे नंबर से नहीं करी, पास हो गई, यही बहुत थी। तो दादी ने बोला कि चलो भगवान तुम्हारी तुमको बुरी नजरों से बचाए। तो यहाँ पर हमने आपको ये पूरा पार्ट टोपी के बारे में बताया। ये एक उपन्यास है, बहुत बड़ी उपन्यास, हम लोग जानते हैं नॉवेल्स होती हैं, उसका एक छोटा सा पार्ट लेके हम आपके सामने आए थे। तो ये आपकी बुक sanchayan में दिया गया था, इसको हमने आपका पार्ट का सार समझाया कि किस तरीके से टोपी। अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे कि हम इसके प्रश्न उत्तर कैसे सॉल्व करते हैं। तो बस थोड़ा सा इंतजार और थोड़ी देर में हम आपके सामने अपना नेक्स्ट वीडियो लेकर आते हैं इसी पार्ट के प्रश्न उत्तर। Thank you, bye bye.